अब मोहन अपनी बातें इस तरह से कह ही रहा था और तभी विद्या का आगमन वहां हो गया। तो विद्या कौन है? विद्या उनकी पुत्री का नाम है। विद्या आई और वह अपनी बात कहती है। क्या कहती है? वह कहती है, मम कक्षाध्यापिका माम प्रतिदिनं विद्यालय शुल्क पूर्तये भर्त्स्यति। सर्वाः मम सहपाठिन्यः मामेव लक्ष्यीकृत्य हसन्ति। सर्वाभिः छात्राभिः विद्यालय शुल्कं दत्तं। मासान्ते कक्षा पंजिकायाः मम नाम कर्तिष्यति। तो इस तरह से विद्या अपनी बातें कहती है। तो विद्या ने क्या कहा, आइए इसको समझते हैं। मम, मम का मतलब होता है मेरा, मेरे या मेरी। तो मम कक्षाध्यापिका, मेरी कक्षा अध्यापिका, कक्षाध्यापिका, कक्षायाः अध्यापिका इति कक्षाध्यापिका। माम मुझको, प्रतिदिनम, प्रतिदिनम यह सामासिक पद है, समास अलग करें तो दिनम दिनम प्रति इति प्रतिदिनम, अव्ययी भाव समास है यहाँ पर। तो इसका तात्पर्य होता है प्रतिदिन अर्थात रोज। विद्यालय शुल्क पूर्तये, विद्यालय से शुल्क पूर्तये, विद्यालय की शुल्क की पूर्ति के लिए यहाँ षष्ठी तत्पुरुष समास का प्रयोग हुआ है। भर्त्स्यति, भर्त्स्यति अर्थात भर्त्सना करती है, अर्थात निंदा करती है, डांटती है। तो मम कक्षाध्यापिका, मेरी कक्षा शिक्षक शिक्षिका, माम मुझको, प्रतिदिनम प्रत्येक दिन, विद्यालय शुल्क की पूर्ति के लिए भर्त्सना कहती है, अर्थात तुम विद्यालय शुल्क आज भी नहीं लाई हो, क्यों नहीं लाई हो? इस तरह से मुझे बार बार वह डांटती है, मेरी निंदा करती है। और जब शिक्षिका इस तरह से करती है तब सर्वाः मम सहपाठिन्यः, सभी मम मेरे सहपाठिन्यः साथ पढ़ने वाले लोग, साथ पढ़ने वाले बच्चे, मामेव, माम धन एव इति मामेव, मेरी, मामेव, माम धन एव इति मामेव, यहाँ पर व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है। लक्ष्यकृत्य मुझको ही लक्ष्य करके, हसंती हंसते हैं, हसंती यह पद जो है हस धातु मूल, हसंती का मूल क्या है? हस धातु है। लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है हंसते हैं। तो जब मेरी कक्षा शिक्षिका मुझे विद्यालय शुल्क के लिए बार बार कहती है तब सभी सहपाठी जो हैं वे मुझको ही लक्ष्य करके हंसते हैं, अर्थात मेरी हंसी उड़ाते हैं। सर्वाभिः छात्राभिः, सर्वाभिः सर्व शब्द है, और इसका स्त्रीलिंग का रूप है, तृतीय विभक्ति बहुवचन का रूप है। इसका तात्पर्य होता है सभी के द्वारा, छात्रा भी है छात्राओं के द्वारा, सर्वा भी है छात्रा भी है सभी छात्राओं के द्वारा। विद्यालय शुल्कम दत्तम, विद्यालय शुल्क दे दिया गया है। केवल एक मैं मात्र ही उस कक्षा में विद्यालय शुल्क पूर्ति करने से बची हुई हूँ, अर्थात मेरा विद्यालय शुल्क अभी तक जमा नहीं हुआ है। मासांते, महीने के अंत में, मासस्य अंते इति मासांते, यहाँ षष्ठी तत्पुरुष समास का प्रयोग हुआ है। और मास धन अंते इति मासांते, यहाँ दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ। तो इस तरह से मासांते शब्द में समास भी है और संधि भी है, दोनों अलग करने के लिए पूछा जा सकता है। तो मासांते महीने के अंत में कक्षा पंजिका याह, कक्षा की पंजी से मम नाम कर्तिष्यति, मेरा नाम काट दिया जाएगा। अर्थात इस महीने के अंत तक यदि मैं विद्यालय शुल्क की पूर्ति नहीं करती हूँ, तब की स्थिति में शिक्षिका ने मुझे कहा है कि यदि इस महीने के अंत तक मैं विद्यालय शुल्क की पूर्ति नहीं करी तो मेरा नाम जो है विद्यालय की कक्षा पंजी से काट दिया जाएगा, अर्थात मैं फिर विद्यालय में पढ़ने के योग्य नहीं रहूंगी। तो इस तरह से विद्या अपनी समस्या पिता मोहन से कहती है। अब विद्या इस तरह की अपनी बातें कह ही रही थी कि कमला का वहां प्रवेश होता है और कमला अपनी माता से कुछ बात कहती है। क्या बातें कहती है, आइए देखते हैं। मातः प्रतिदिनमेव मह्यं कक्षाध्यापिका विषयाध्यापकाश्च विद्यालय गणवेशं धारयितुं कथयन्ति। अहं तु एकं मलिनं वस्त्रं परिधाय विद्यालयं यामि। प्रतिदिनमेव मे कक्षायाः बहिः निष्कासनं क्रियते। कक्षा गवाक्षात् एव पाठ्यमानं विषयम् अहं शृणोमि। अब कमला जो है, देखिए मंच पे मोहन जो है पलंग पर सोया हुआ है, बुखार से पीड़ित है वह। राधिका घर के कार्यों को वहीं कर रही है और अलग-अलग बच्चे जो है आते हैं और अपनी समस्याओं को वहां रखते हैं। अब विद्या के पश्चात कमला नाम की उनकी पुत्री आई है और वह अपनी माता से कहती है, क्या कहती है? मातः, माता, प्रतिदिन मेव, प्रतिदिनम धन एव इति प्रतिदिन मेव, यहाँ व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है। और प्रतिदिनम इस पद का यह समासिक पद है, समास विग्रह करें तो दिनम दिनम प्रति यह होगा और इसका तात्पर्य होता है प्रतिदिनम यहाँ अव्ययीभाव समास है। तो प्रतिदिनम इसका अर्थ होता है प्रत्येक दिन। मह्यम मुझको, कक्षाध्यापिका कक्षा अध्यापिका के द्वारा, विषय विषय अध्यापकाश्च और विषय के अध्यापकों के द्वारा। कक्षाध्यापिका यह सामासिक पद है, कक्षा या अध्यापिका इति कक्षाध्यापिका, यहाँ षष्ठी तत्पुरुष समास का प्रयोग हुआ है। विषयाध्यापकाश्च विषय धन अध्यापकाः धन च इति विषयाध्यापकाश्च। विषय धन अध्यापकाः यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। अध्यापकाः धन च यहाँ पर विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है और इसका तात्पर्य होता है विषय के अध्यापकों के द्वारा। विद्यालय गणवेशम, विद्यालय से गणवेशम इति विद्यालय गणवेशम, यहाँ षष्ठी तत्पुरुष समास का प्रयोग हुआ है। तो विद्यालय के गणवेश को धारयितुम, धारण करने के लिए, धारयितुम यह शब्द जो है ध्री धातु से बना हुआ है। ध्री धातु में तुमुन प्रत्यय का योग हुआ और इस तरह से इसका अर्थ होता है धारण करने के लिए। कथयन्ति कहते हैं, कथयन्ति कथ धातु से बना हुआ है। लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का यह रूप है। तो कमला जो है अपनी माता से कहती है, प्रतिदिन में प्रत्येक दिन मेरे कक्षाध्यापक और विषय अध्यापकों के द्वारा विद्यालय गणवेश धारण करने के लिए मुझे कहा जाता है। अर्थात ये सभी मुझे कक्षाध्यापक और विषय अध्यापक जो है विद्यालय गणवेश धारण करने के लिए कहते हैं। अहम तु एकम मलिनम वस्त्रम परिधाय विद्यालयम यामि। अहम का तात्पर्य होता है मैं, तु यह अव्यय पद है और इसका तात्पर्य होता है तो, एकम का तात्पर्य होता है एक, एकम यह नपुंसक लिंग का शब्द है, संख्यावाची नपुंसक लिंग प्रथम व्यक्ति एक वचन का यह रूप है। तो एकम मतलब एक, मलिनम मतलब मलिन या गंदे, वस्त्रम वस्त्र को, परिधाय पहनकर, विद्यालयम, विद्यालय को यामी जाती हूँ। यामी या धातु है, लट लकार उत्तम पुरुष एक वचन का यह रूप है। मैं तो एक मलिन वस्त्र को पहनकर विद्यालय जाती हूँ, ऐसा कमला कहती है। मलिनम वस्त्रम, यह जो शब्द आया है इसमें विशेषण विशेष्य पहचान करने के लिए आपको कहा जा सकता है। मलिनम वस्त्रम अस्मिन पदयोः विशेषण पदम चिनुत, अर्थात मलिनम वस्त्रम इन दोनों पदों में से विशेषण पद को चुनकर लिखो। तो यहाँ आपको यह समझना होगा विशेषण कौन सा पद है और विशेष्य कौन सा पद है। विशेष्य किसको कहते हैं और विशेषण कह, किसे कहते हैं, यह हम समझ लेते हैं। जिस शब्द से किसी वस्तु की विशेषता बताई जाए वह विशेषण शब्द होता है, और जिस वस्तु की विशेषता बताई जाए वह विशेष्य कहलाता है। तो मलिनम वस्त्रम विशेषता किसकी बताई जा रही है? विशेषता यहाँ पर बताई गई है वस्त्र की। तो वस्त्र क्या हुआ? वस्त्र जो है विशेष्य हुआ। और वस्त्र की विशेषता क्या बताई गई है? वस्त्र की विशेषता बताई गई है मलिनम, अर्थात मलिनम शब्द से वस्त्र की विशेषता बताई गई है। इसलिए मलिनम जो है यहाँ क्या होगा? मलिनम विशेषण है और वस्त्रम यह विशेष्य है। तो अहम तु एकम मलिनम वस्त्रम परिधाय विद्यालयम यामी, मैं तो एक मलिन अर्थात गंदे कपड़े को पहनकर विद्यालय जाती हूँ। प्रतिदिन मेव, प्रतिदिनम धन एव, यहाँ पर व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है। मैं अर्थात मुझको, विद कक्षायाः बहिः निष्कासनम क्रियते, कक्षायाः कक्षा से, कक्षा शब्द है, षष्ठी विभक्ति और पंचमी विभक्ति का प्रयोग हुआ है। कक्षा यह यह जो पद है, कक्षा शब्द के यदि आप शब्द रूप को देखें तो पंचमी विभक्ति और षष्ठी विभक्ति दोनों के एक वचन में इसका रूप प्रयुक्त होता है, लेकिन यहाँ पर कक्षा या यह जो शब्द प्रयुक्त हुआ है यह पंचमी विभक्ति एक वचन का रूप है। तो प्रतिदिन मेव में कक्षायाः बहिः अर्थात बाहर, बहिः यह क्या है? यह अव्यय पद है, इसका तात्पर्य होता है बाहर। निष्कासनम निकाल दिया जाता, क्रियते किया जाता है अर्थात निष्कासित किया जाता है।
निह उपसर्ग है, कास धातु है और ल्युट प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। तो इस तरह से शब्द बनता है निष्कासनम। तो प्रतिदिनमेव में कक्षायाः बहिः निष्कासनम क्रियते, प्रत्येक दिन मुझे कक्षा से बाहर निकाल दिया जाता है। जैसे आपके विद्यालय में भी कभी किसी विद्यार्थी को किसी कारण से किसी शिक्षकों के द्वारा विद्यालय से बाहर या कक्षा से बाहर निकाल दिया जाता होगा, उसी तरह से कमला को गंदे कपड़ों को पहनकर विद्यालय आने के लिए विद्यालय से उन्हें बाहर निकाल दिया जाता है। कैसे? प्रतिदिन, अर्थात प्रत्येक दिन वह, उसके पास कपड़े हैं ही नहीं, एक ही कपड़ा है, एक ही कपड़ा को वह पहन पहन कर रोज जाती है। एक ही वस्त्र को जब हम रोज पहने तो निश्चित रूप से वह मलिन हो जाएगा, गंदा हो जाएगा। तो इस तरह से, लेकिन कमला करे भी क्या, उसके पास तो एक ही कपड़ा है। और उसके पास केवल एक कपड़ा क्यों है? क्योंकि उसके पिता की जो आर्थिक स्थिति है वो सभी बच्चों की आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए कमला के लिए भी वो वस्त्र खरीद नहीं पा रहे हैं, तो उनके पास वस्त्रों का अभाव है, इसलिए उसके पास एक ही कपड़ा है, तो वह एक ही कपड़े को पहन करके प्रतिदिन विद्यालय जाती है। तो मोहन के सामने समस्या है। समस्या क्या है? उनकी आय तो ठीक है, लेकिन चूंकि परिवार बड़ा है, परिवार बड़ा होने के कारण से परिवार के सभी सदस्यों की विभिन्न आवश्यकताओं की पूर्ति करने में वे समर्थ नहीं होते हैं, इसलिए वे कमला के लिए वस्त्र नहीं खरीद पा रहे हैं। तो उनके पास एक ही कपड़ा है और उसी एक कपड़े को, अर्थात उस गंदे कपड़े को रोज वह पहन कर जाती है, इसलिए प्रतिदिन उसे कक्षा से बाहर निकाल दिया जाता है। आज भी उसे कक्षा से बाहर निकाल दिया गया था, इसीलिए वह अपनी माता से आकर शिकायत करती है और कहती है, क्या कहती है? कक्षा गवाक्षात एव पाठ्यमानम विषयम अहम शृणोमि। कक्षा गवाक्षात, आप सभी को विद्यालय का कक्ष पता है। आप देखिए इस तरह से विद्यालय का कक्ष है। विद्यालय के कक्ष को देखते हैं तो एक द्वार और साथ ही साथ अनेक उसमें गवाक्ष अर्थात खिड़कियां होती हैं। तो कक्ष से बाहर उनको निकाल दिया गया। अब वह बाहर दरवाजे से या खिड़की के पास खड़ी होकर पाठ्यमानम पढ़ाए जाते हुए विषयम विषय को अहम मैं शृणोमि सुनती हूँ। तो विषय अध्यापकों के द्वारा, कक्षा अध्यापकों के द्वारा गंदे कपड़े के कारण उन्हें कक्षा से बाहर निकाल दिया जाता है और वह कक्षा के द्वार पर या खिड़की के पास खड़ी होकर पढ़ाए जाने, शिक्षकों के द्वारा पढ़ाए जाने विषय वाले विषय को वह सुनती है। तो यह शिकायत करती है, आज भी मुझे कक्षा से निकाल दिया गया था और मैं आज भी कक्षा से बाहर खिड़की के पास खड़ी होकर शिक्षकों के द्वारा पढ़ाए जाने वाले विषयों को सुन रही हूँ। अर्थात मैं, मेरे साथ ऐसा यह प्रतिदिन हो रहा है। तो निश्चित रूप से मेरे लिए नए कपड़े खरीदो, ये कमला के कहने का आशय है। अब मोहन और राधिका उनकी इच्छाओं की पूर्ति कर पाएँगे कि नहीं कर पाएँगे, ये उस विषय में सोचते उससे पहले ही श्यामा का आगमन हो गया और श्यामा आई और अपनी माता से कहती है, क्या कहती है? श्यामा कहती है, मातः दसवीं कक्षा तु मया उत्तीर्णा, न प्रेषयसि माम विद्यालयं सांप्रतम, गृहमेव उपविष्टा अहं किं करिष्यामि, देहि मे त्रिंशत् रूप्यकाणि, अहं सूचीकर्मणः प्रशिक्षणं प्राप्तुं प्रशिक्षणालयं यास्यामि। तो इस तरह से श्यामा अपनी समस्याएँ कहती हैं। श्यामा जो है वह दसवीं कक्षा उत्तीर्ण हो चुकी है, लेकिन अब चूँकि परिवार की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है इसलिए उसको आगे पढ़ाई के लिए विद्यालय नहीं भेजा जा रहा है। अब वह घर में बैठे रहती है। अब घर में बैठे बैठे क्या करें, तो वह सूचीकर्मण अर्थात सिलाई का कार्य सीखना चाहती है, तो इसके लिए वह प्रशिक्षण केंद्र जाना चाहती है, लेकिन वहाँ प्रशिक्षण केंद्र में जाने के लिए उन्हें तीन सौ रुपयों की आवश्यकता है। तो उन्हीं बातों को वह अपनी माता से कहती है। तो मातः माता दसवीं कक्षा तु मया उत्तीर्णा, दसवीं कक्षा तो मैंने उत्तीर्ण कर लिया है। तो दसवीं, दसम का यह स्त्रीलिंग रूप है, जैसे दसवीं कहते हैं, दस कहते हैं, तो इसका मतलब होता है दस, लेकिन आप कहेंगे दसवीं कहेंगे, क्रमवाची कहेंगे। जैसे एक कहते हैं तो एक हुआ, और प्रथमा कहते हैं तो पहला कहते हैं। पहला क्या है? पहला जो क्रमवाची शब्द है, प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, ये सभी क्रमवाची संख्याएँ हैं। तो इसी तरह से दसवीं ये जो कहा गया है क्या है? यह क्रमवाची संख्या है। तो कक्षाओं में जिस जिस तरह से आप सभी दसवीं कक्षा में पढ़ रहे हैं तो दस नहीं पढ़ रहे हैं, आप क्या पढ़ रहे हैं? आप दसवीं पढ़ रहे हैं। तो इसलिए क्या कहेंगे आप इसको, दसवीं को संस्कृत में क्या कहेंगे?
दसवां को कहते हैं दसम, और दसवीं कहेंगे तो इसका स्त्रीलिंग रूप बना लीजिए, दसम का स्त्रीलिंग दसवीं। तो दसवीं कक्षा तु मया उत्तीर्णा, दसवीं कक्षा तो मया, मया यह शब्द कैसे बना है? मया का तात्पर्य होता है मेरे द्वारा। अस्मद मूल शब्द है, अस्मद का तृतीय विभक्ति एक वचन का यह रूप है। और मया इस शब्द का प्रयोग यह उभयलिंगी शब्द है, अर्थात पुल्लिंग में भी इसका प्रयोग होता है और स्त्रीलिंग में भी इसका प्रयोग होता है। तो दसवीं कक्षा तो मया उत्तीर्णा, दसवीं कक्षा तो मेरे द्वारा उत्तीर्ण कर लिया गया है। न, न का तात्पर्य होता है नहीं, यह अव्ययवाचक पद है। प्रेषयसि भेज रही हो, माम मुझको, विद्यालयम सांप्रतम, सांप्रतम यह भी अव्ययवाचक पद है, इसका तात्पर्य होता है अब या इस समय। विद्यालय मतलब विद्यालय को। न प्रेषयसि माम विद्यालयम सांप्रतम, अब मुझको विद्यालय नहीं भेज रही हो। गृहमेव, गृहम धन एव इति गृहमेव, इसका तात्पर्य होता है घर में ही। उपविष्टा बैठी हुई, अहम किम करिष्यामि, घर में बैठी हुई मैं क्या करूं, अर्थात घर में रहकर ही मैं क्या करूंगी, ऐसा वह प्रश्न उपस्थित करती है। देहि अर्थात दो, में मुझको, त्रिंशत रूप्यकाणि, त्रिंशत कहते हैं तीन सौ, सत का मतलब होता है सौ, त्रि का मतलब तीन, तो तीन सौ रूप्यकाणि तीन सौ रुपये। अहम सूची कर्मणः, मैं सूची कर्मण अर्थात सिलाई का कार्य, तो सिलाई का प्रशिक्षण, सूची कर्मणः प्रशिक्षणम, सिलाई का प्रशिक्षण, प्राप्तुम प्राप्त करने के लिए। प्राप्तुम यह शब्द कैसे बनता है? प्रधन आप धन तुमन प्रत्यय से मिलकर बनता है प्राप्तुम, प्राप्त करने के लिए। प्रशिक्षणालयम, प्रशिक्षणालय अर्थात जहां सिलाई का प्रशिक्षण दिया जाता है वहां यास्यामि जाऊंगी। तो देखिए श्यामा जो है बड़ी चतुर है, यह श्यामा चतुरा कन्या है और यह पढ़ाई में अच्छी रही, इसलिए दसवीं कक्षा भी इन्होंने अच्छे अंकों से उत्तीर्ण कर ली और यह अब घर में बैठकर नहीं रहना चाहती है। घर में खाली बैठना ये उन्हें उचित नहीं लगता है, इसलिए वह अपने समय का सदुपयोग करना चाहती है। समय का सदुपयोग कैसे करना चाहती है? वह सिलाई कार्य सीखना चाहती है ताकि वह कुछ पैसे भी अर्जित कर सके और समय का भी उनका सदुपयोग हो जाए। तो इसलिए वह सिलाई का कार्य सीखना चाहती है।
आप सब भी पढ़ाई के साथ साथ विभिन्न जो कार्य हैं, जो घर के कार्य हैं या इस तरह से कौशल से युक्त कार्य हैं, इन कार्यों को सीखने के लिए उद्यत आपको होना चाहिए। जैसे श्यामा जो है सिलाई कार्य सीखने के लिए उद्यत हो उद्यत हो रही है, इसी तरह से विभिन्न कौशलों को सीखने के लिए आपके मन में भी लालसा होनी चाहिए। तो देहि में त्रिंशत रूप्यकाणि, मुझको तीन सौ रुपया दो, मैं सूची कर्मणः प्रशिक्षण प्राप्तुम प्रशिक्षणालयम यास्यामि। सूची सिलाई का कार्य का प्रशिक्षण प्राप्त करने के लिए प्रशिक्षणालय जाऊंगी, ऐसा वह कहती है। तो निश्चित रूप से श्यामा का जो प्रस्ताव है वह अच्छा है, लेकिन क्या मोहन और राधिका का जो परिवार है वो उनकी इस इच्छा की पूर्ति करने में समर्थ हो सकते हैं? निश्चित रूप से वे सोचेंगे, लेकिन अब वे सोचते इससे पहले ही मोहन और राधिका के समक्ष एक दूसरी समस्या आ रही है। क्या समस्या आ रही है, आइए पहले इन्हें हम सुनते हैं। प्यारे बच्चों, अभी आपने सुना रंगमंच में गोपाल, निर्मला, राधिका और सीता का क्रमशः आगमन होता है और वे बारी-बारी से अपनी समस्याएं मोहन और राधिका के समक्ष उपस्थित करते हैं। आइए गोपाल ने क्या कहा इसको समझते हैं। गोपालः पितः देहि मे सत रूप्यकाणि मम भगिनी विद्या मह्यं द्वे क्रीडनके क्रेतुम आपणम यास्यति। तो गोपाल छोटा बच्चा है अभी, वह बच्चा कहता है पिता पिताजी देहि दो, मे, मे का मतलब होता है मुझको, मे शब्द कैसे बनता है? मैं यह अस्मद का, अस्मद इसका मूल शब्द है और यहाँ पर जो मैं प्रयुक्त हुआ है यह द्वितीय विभक्ति एक वचन का यह रूप है। अस्मद का कारक रचना आप जानते, शब्द रूप आप जानते हैं। अहम आवाम वयम मा मा में यह जो रूप प्रयुक्त हुआ है यह चतुर्थी विभक्ति का एक रूप है। चतुर्थी विभक्ति एक वचन का यह रूप है। अस्मत् मूल शब्द है तो अस्मत् का कारक रचना आप जानते हैं। अहम आवाम वयम माम मा आवाम नौ अस्मान नः मया आवाभ्याम अस्माभिः मह्यम में आवाभ्याम नौ अस्मभ्यम नः। तो मह्यम में अर्थात मुझको, अर्थात मेरे लिए, ये तात्पर्य है। तो मैं यहाँ पर चतुर्थी विभक्ति एक वचन का यह रूप है। तो देहि में मुझको दे दो। सत रुपयकाणि, सत का मतलब होता है सौ, रुपयकाणि मतलब रुपये, मुझे सौ रुपये दे दो।
किस लिए दे दो? कारण बताता है। कारण बताते हुए कहता है, मम भगिनी विद्या। मम मतलब मेरी, भगिनी मतलब बहन, विद्या मह्यम मेरे लिए। देखिए, अस्मत् शब्द चतुर्थी व्यक्ति में आते हैं तो मह्यम में दोनों का प्रयोग किया जाता है, मह्यम का भी प्रयोग किया जा सकता है और मे का भी प्रयोग किया जा सकता है। तो सबसे पहले मे का प्रयोग किया गया और इसका तात्पर्य होता है मेरे लिए। और फिर अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि मम भगिनी विद्या मह्यम, तो मह्यम यह जो शब्द आया है यह भी चतुर्थी विभक्ति का ही रूप है। तो देहि में सत्य रूपकाणि, अर्थात मुझे सौ रुपया दे दो, मेरे लिए सौ रुपया दे दो। मम भगिनी मेरी बहन विद्या, मह्यम मेरे लिए, द्वे, द्वे का तात्पर्य होता है दो। क्रीडनके, क्रीडनक कहते हैं खिलौना को, जैसे आप देख भी पा रहे हैं। तो मह्यम द्वे क्रीडनके, दो खिलौना, क्रेतुम खरीदने के लिए, क्री धातु तुमुन प्रत्यय का प्रयोग हुआ, शब्द बना क्रेतुम, इसका तात्पर्य होता है खरीदने के लिए या क्रय करने के लिए। आपणम, आपणम कहते हैं दुकान को या बाजार को। यास्यति लाएगी, या धातु है, लिट लकार, लिट लकार का प्रयोग है यहाँ पर, और लिट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है। तो गोपाल जो है अपने पिता से कहता है, अपने पिता मोहन से कहता है, देहि में सत्य रूप सत रुपये काणी, मुझे सौ रुपया दे दो। किस लिए दे दो? मम भगिनी विद्या, मेरी बहन विद्या, मह्यम मेरे लिए, द्वे क्रीडनके क्रेतुम आपणम यास्यति, मेरे लिए दो खिलौना लेने के लिए दुकान जाएगी। वह दुकान जाऊंगी बोल रही है, लेकिन मैं उसको पैसा दूंगा तब वह मेरे लिए खिलौना लेकर आएगी, नहीं तो वो खिलौना मेरे लिए नहीं लाएगी, और मैं खिलौना से खेलना चाहता हूँ, इसलिए मुझको सौ रुपया आप दे दो। ऐसा गोपाल जो है अपने पिता मोहन से कहता है। मोहन इस तरह से अपनी बातें कह ही रहा था, तभी निर्मला का वहां प्रवेश होता है और निर्मला कहती है, क्या कहती है? पितः मम पार्श्वे चित्रकर्माभ्यास पुस्तिका नास्ति, देहि मे पंचविंशति रूप्यकाणि, अद्यैव ताम कृत्वा अहं विषयाध्यापिकया दत्तं गृहकार्यं करिष्यामि।
अब निर्मला आ गई। देखिए, इन पूरे घटनाक्रम में मोहन जो है बुखार से पीड़ित है और अपने पलंग पर वह सोया हुआ है, उठ कर बैठ भी नहीं पा रहा है। उनकी पत्नी राधिका घर के कार्यों में लगी हुई है और अलग-अलग बच्चे आते हैं और अपनी समस्याएं उन दोनों से कह रहे हैं। अब निर्मला आ गई। निर्मला भी कहती है, क्या कहती है? पिता पिताजी, मम पार्श्वे मेरे पास चित्र कर्म अभ्यास पुस्तिका, चित्र कर्म धन अभ्यास पुस्तिका, यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। अर्थात चित्र बनाने का जो अभ्यास पुस्तिका है, नास्ति न धन अस्ति इति नास्ति, यहाँ दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। इसका तात्पर्य होता है नहीं है, मेरे पास चित्र बनाने का जो अभ्यास पुस्तिका होता है वह नहीं है। देही दे दो मैं मुझको, यहाँ पर मैं का तात्पर्य क्या हुआ? चतुर्थी भक्ति एक वचन का रूप है और मूल शब्द है इसका अस्मद। तो देही में पंचविंशति रूप्यकाणि, पंच मतलब होता है पांच, विंशति का मतलब होता है बीस और रूप्यकाणि मतलब होता है रुपये, अर्थात 25 रुपये। देखिए, संस्कृत में अंकों को लिखने की एक पद्धति है। जैसे हम 25 कहते हैं तो हम उसको अंकों में लिखते हैं। किस तरह से लिखते हैं? सबसे पहले दो लिखते हैं और फिर पांच लिखते हैं। लेकिन जब संस्कृत में हम इसको उच्चारण करना हो तब कैसे करते हैं? इकाई को हम पहले उच्चारण करते हैं, उसके बाद फिर दहाई को, फिर सैकड़ा। इस तरह से जो छोटी अंक होते हैं, जो इकाई का अंक होता है, तो इकाई से हम दहाई की ओर आगे बढ़ते हैं। तो 25 कहते हैं तो दो दहाई का अंक है और पांच जो है इकाई का अंक है। तो हमको जैसे 25 कहना है तो संस्कृत में कैसे कहेंगे? तो पांच जो है इकाई का अंक है तो इसलिए उसको पहले कहेंगे पंच, फिर दो जो है क्या है, यह दहाई का अंक है, अर्थात इसका 20 इसका मान है, तो इसको कहेंगे विंशति। तो पंचविंशति रूप्यकाणि 25 रुपये, अद्यैव अद्य धन एव इति अद्यैव, यहाँ पर वृद्धि स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। और ये दोनों पद अद्य यह भी अव्यय पद है और एव यह भी अव्यय पद है। अद्य का तात्पर्य होता है आज, एव का तात्पर्य होता है ही। अद्यैव आज ही, ताम कृत्वा उसको खरीद कर, किसको खरीद कर? चित्रकर्म अभ्यास पुस्तिकाम कृत्वा, अर्थात चित्र बनाने का जो अभ्यास पुस्तिका है उसको खरीद कर। कृत्वा यह शब्द कैसे बनता है?
क्री धातु है, अक्त्वा प्रत्यय का प्रयोग हुआ है और इस तरह से शब्द बनता है कृत्वा। क्री का मतलब होता है क्रय करना या खरीदना। कृत्वा का तात्पर्य होता है खरीद कर। तो ताम कृत्वा उस अभ्यास पुस्तिका को आज ही खरीद कर अहम मैं विषयाध्यापिकया, विषय अध्यापिका के द्वारा, विषय धन अध्यापिकया, यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ। और विषयाध्यापिकया इस पद को यदि हमको पहचानना होगा तो एक तो विषय धन अध्यापिकया, तो अध्यापिकया यह शब्द कैसे बनता है? अध्यापिका यह मूल शब्द है। तृतीय विभक्ति एक वचन का प्रयोग करें तब रूप बनता है अध्यापिकया। तो विषय अध्यापिका, विषयस्य अध्यापिकया इति विषयाध्यापिकया, यहाँ पर षष्ठी तत्पुरुष समास का प्रयोग हुआ। तो विषयाध्यापिकया इसको हमको पहचानने के लिए कहा जा सकता है, संधि विच्छेद करने के लिए कहा जा सकता है, समास विग्रह करने के लिए कहा जा सकता है। तो विषय धन अध्यापिका दीर्घ स्वर संधि, विषयस्य अध्यापिकया तो षष्ठी तत्पुरुष समास। और अध्यापिकया यह शब्द दे दिया जाए और इसकी पहचान करने के लिए कहा जाए कि मूल शब्द क्या है, लिंग कौन सा प्रयुक्त हुआ है, विभक्ति कौन सा प्रयुक्त हुआ है और वचन कौन सा प्रयुक्त हुआ है, इस तरह से प्रश्न पूछा जा सकता है। तो अध्यापिकया इति पदस्य मूल शब्दम लिंगम विभक्तिम वचनम च लिखत, ऐसा प्रश्न दिया गया। तब क्या कहेंगे? तो अध्यापिकया मूल शब्द अध्यापिका, लिंग स्त्रीलिंग, विभक्ति तृतीय विभक्ति, वचन एक वचन। तो इस तरह से हम विभिन्न शब्दों को, उनके रूप को हम जानेंगे, भली भांति पहचानेंगे, तब जैसा भी प्रश्न पूछा जाए उसका उत्तर देने में हम समर्थ हो सकते हैं। तो विषयाध्यापिकया, विषय अध्यापिका के द्वारा दत्तम दिए गए गृह कार्यम, गृह कार्य को करिष्यामि करूंगी, तो आप मुझे 25 रुपये दे दीजिए, उससे मैं अभ्यास पुस्तिका खरीदूंगी और विषय अध्यापिका के द्वारा दिए गए गृह कार्य को पूरा करूंगी। क्यों? क्योंकि मुझे कल विद्यालय में जाकर के विषय अध्यापिका को उन्हें दिखाना है। तो ऐसा निर्मला कहती है।